हे गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आप सभी लोगों को रोब्लॉक्स के एप्लीकेशन में इस तरीके से जो है यहाँ पे एरर देखने को मिलता है, यहाँ पे दोस्तों बेसिकली लिखा रहता है something went wrong please try again later. तो अगर आपको इस तरीके से जो है लिखा हुआ प्रॉब्लम आता है इस एप्लीकेशन में, तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो आपको जो है बैक आ जाना है। कुछ इस तरीके से आपको जो है बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है अपने फ़ोन में आपको एक ऑप्शन आता है सेटिंग का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है एप्लीकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे चले जाना है और उसके बाद आपको सर्च बार पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको रोब्लॉक्स करके लिख लेना है और इस तरीके से जैसे ही आप लिखेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है वो आएगा, तो आपको उसको ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूसेज का, तो आपको दोस्तों यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वाईफाई और मोबाइल डाटा का ऑप्शन आता है, तो आपको दोस्तों यहाँ पे आपको इसको दोनों को यहाँ पे इनेबल कर लेनी है और यहाँ पे इनेबल करने के बाद आपको ओके कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे आप जो है इसका एप्लीकेशन परमिशन सेटिंग में जाइए और सारे के सारे परमिशंस को अलाउ कर लीजिए, तो आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। और दोस्तों आप सभी लोग इस एप्लीकेशन को हमेशा जब भी आपके फ़ोन में प्ले स्टोर में अपडेट आता है तो आप उसको अपडेट करते रहिए, तो आपको कोई भी एरर नहीं आएगा। तो इसी तरीके से गाइज आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।